Good morning with me, English दोनों एक साथ।
Good morning with me maths दोनों एक साथ। चलिए दोस्तों, आज हम जानने की कोशिश करते हैं कि मिक्स फ्रैक्शंस को बहुत जल्दी कैसे घटाया जाता है। यहाँ पर हम कुछ यहाँ पर क्वेश्चंस देख रहे हैं, उनको अगर फास्ट आपको घटाना है तो क्या करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम इस फाइव को कुछ इस स्टाइल में लिख लेते हैं, फोर फोर बाय फोर, क्योंकि फोर फोर बाई फोर की रियल मीनिंग फाइव ही है, आप सब जानते हैं। इसकी अगर हम देखें रियल मीनिंग तो चार सही चार बटे चार, चार प्लस चार बटे चार यानी कि एक, चार और एक पाँच, तो ये वैल्यू पाँच ही है। तो मैंने इसको फाइव को फोर फोर बाई फोर की फॉर्म में लिख लिया। अब बात करते हैं ये वाला फोर और ये वाला फोर कहाँ से आया, ये ये वाला फोर है। क्लियर है गाइस? बस आपको माइनस कर देना है थ्री थ्री बाई फोर, चार में से तीन गया एक और चार में से तीन गया एक, और बेस सेम है, ये आंसर आपके सामने है। बहुत इजी तरीके से इसको हमने कर दिया। अब देखिए दोबारा से इसको करते हैं। फोर को मैं लिख सकता हूं थ्री थ्री बाय थ्री, फिर वही बात, ये थ्री कहां से आया, यहां से। Clear guys? And three three by three की वैल्यू ही चार होती है, तो इसको one minus two by three करें तो थ्री में से वन गया टू और थ्री में से टू गया वन और बेस सेम है, ये वैल्यू आपके सामने आ गई। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। देखते हैं अगर हम दस को क्या लिख सकते हैं, इसको हम नाइन सेवन बाय सेवन हम लिख सकते हैं। फिर वही बात करते हैं, सेवन कहां से आया, सेवन ये रहा सेवन, राइट। नाइन सेवन बाई सेवन आप सभी जानते हैं कि टेन होता है, इसमें से माइनस हो रहा है थ्री टू बाय सेवन, तो नाइन में से थ्री गया सिक्स और सेवन में से टू गया फाइव एंड बेस सेम है फाइव बाय सेवन। तो ये बहुत इजी तरीके से मैंने आपको सॉल्व करना बता दिया है मिक्स फ्रैक्शंस को। अदरवाइज आप अगर बेसिक से करें तो इनमें काफी टाइम आपको लगेगा। इन इस तरीके को, इस मेथड को आप बड़े नंबर्स पे भी अप्लाई कर सकते हैं।
आज की क्लास में हम एक क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। मैंने आपको एक सेंटेंस दिया, I know him, and if I ask you, अगर मैं आप लोगों को बोलूं I know him का पैसिव क्या होगा, तो पैसिव वॉइस एक्टिव पैसिव हमने क्लास भी की थी, आप लोगों को याद होगा एक्टिव से पैसिव कैसे बनाते हैं। तो अगर मैं I know him का पैसिव बनाऊं तो क्या बनेगा, ही। यहाँ पे मैंने क्या लिखा, यहाँ पे मैंने लिखा is known. मैंने यहाँ पे स्टूडेंट्स is known क्यों लिखा, क्योंकि ये जो टेंस है, ये टेंस कौन सा है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म कौन से टेंस में आती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है सिंपल प्रेजेंट टेंस में।
और जब हम सिंपल प्रेजेंट टेंस का पैसिव बनाते हैं तो हम वहां पे क्या लिखते हैं, इज एम आर और वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो मैंने क्या लिखा, ही इज नोन। और जैसा कि हम पढ़ते आ रहे हैं और जैसा कि हम पढ़ते आ रहे हैं कि जब भी हम एक्टिव से पैसिव बनाते हैं हम यहाँ लिखते हैं बाय मी। तो इसका जो ट्रेडिशनली जो है, जो पैसिव होना चाहिए था वो क्या होना चाहिए था कि he is known by me. But अगर मैं आपको बोलूं कि ये गलत लिखा है मैंने, दिस इज रॉन्ग, ये चीज़ मैंने एक मिस्टेक किया, क्या कोई मुझे बता सकता है मैंने क्या मिस्टेक की है? जो मिस्टेक मैंने की है वो यहाँ पे बाय में की है। यहाँ पे आने वाला वर्ड बाय नहीं होगा, यहाँ पे आने वाला वर्ड टू होगा। He is known to me, वो मेरे द्वारा जाना जाता है नहीं, वो मेरे द्वारा जाना जाता है, दैट इज रॉन्ग, वो मुझसे परिचित है। He is known to me. हम नोन वर्ड के आगे हमेशा हमेशा टू लगाते हैं। अगर मैं मैरिड वर्ड की बात करूं, मैरिड वर्ड के आगे भी जब भी आप पैसिव वॉइस की बात करोगे, पैसिव वॉइस में मैरिड के आगे भी टू लगता है। कौन कौन से दो वर्ड्स हैं जिनके आगे टू प्रपोजिशन लगता है? नोन के आगे टू लगता है और मैरिड के आगे स्टूडेंट्स टू लगता है। Thank you. Students, you will learn a rule of English and a rule of maths regularly with us from now onwards.
तो गाइज अगर आपको सेशंस बहुत अच्छे लग रहे हैं तो लाइक करना ना भूलें, और अगर आप ऐसी वीडियोस आगे भी देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें
You will meet us every day at 7 a.m.
और शेयर जरूर करो।